gujarat में लोकसभा चुनाव के लिए एक और नामांकन पत्र भरने की शुरुआत BJP और कांग्रेस के उम्मीदवारों ने कर दी है। वहीं दूसरी ओर kshatriya samaj जो है वो अपनी मांग को लेकर अभी भी अड़िग है। कल kshatriya samaj ने जो है parshottam rupala और भाजपा के खिलाफ एक बड़ा सम्मेलन बुलाया था राजकोट में। राजकोट से नज़दीक एक गांव में तकरीबन एक लाख से ज़्यादा क्षत्रिय लोग जो समाज के लोग थे वो पहुंचे थे और वहां पे उन्होंने अपनी शक्ति प्रदर्शन और एकता का प्रदर्शन किया था। सरकार को बताया था कि हम शांतिपूर्वक आपसे मांग कर रहे हैं, आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप अपने उम्मीदवार को बदल दीजिए, हमें आपसे कोई तकलीफ नहीं है, सिर्फ आपके उम्मीदवार ने जो कहा उसके खिलाफ हम लोग आपको बता रहे हैं। तो parshottam rupala ने जो बयान दिया था उस बयान को लेकर अभी भी राजपूत समाज की नाराज़गी जो है वो शांत नहीं हुई है। राजपूत समाज जो है अपने गुस्से को लेकर बात कर रहा है कि सरकार हमारी बात मान ले, अन्यथा हमें जो है वो पार्ट टू बताना पड़ेगा। यानी कि 19 तारीख के बाद उन्होंने कह दिया है कि हम सरकार के सामने दूसरे पार्ट में आंदोलन शुरू करेंगे और वो आंदोलन सिर्फ राजकोट नहीं पूरे gujarat के लिए होगा। gujarat की हर सीट के ऊपर kshatriya samaj जो है वो अपना अपना जो है रोष दिखाएगा और साथ ही अपनी नाराज़गी जाहिर करेगा जो भाजपा के उम्मीदवार होंगे उनके सामने। उसके लिए संकलन समिति जो है वो रणनीति बनाएगी। अभी रणनीति की घोषणा नहीं की गई है, पर माना जा रहा है कि अगर 19 तारीख तक भाजपा जो है अपना कैंडिडेट नहीं बदलती है, क्योंकि 19 तारीख जो है नामांकन का आखिरी दिन है, अगर 19 तारीख तक जो नामांकन का आखिरी दिन है तब तक BJP कैंडिडेट चेंज नहीं करती, उसका मतलब है कि parshottam rupala ही चुनाव लड़ेंगे। तो ऐसे वक्त में अब समाज को क्या करना चाहिए, इन सारी चीज़ों पे कल समाज के जितने भी बड़े नेता थे, जितने भी बड़े लोग थे, वो राजकोट आए थे। राजकोट में उन्होंने समाज को कहा कि हमारी नाराज़गी क्यों है, हम क्यों चाहते हैं कि parshottam rupala को बदला जाए। साथ ही kshatriya samaj की एकता की बात हुई, जो समाज काफ़ी लंबे समय से एक नहीं हो पाया वो रूपाला के इस बयान के बाद जो है वो एकता दिखा रहा है, एक होने की बात कर रहा है और साथ ही कह रहा है कि जो उम्मीदवारी है वो उम्मीदवारी कैंसिल की जाए रूपाला की और उनकी जगह पे नए उम्मीदवार को भाजपा वहाँ पे घोषित करे। पर अभी तक BJP की तरफ से ऐसा कोई भी साइन नहीं दिया गया है कि parshottam rupala को बदला जाएगा। महत्व की बात यह है कि 16 तारीख यानी कल जो है parshottam rupala अपना नामांकन कर रहे हैं, वो खुद रैली करेंगे और रैली में एक शक्ति प्रदर्शन होगा BJP का और साथ ही उनका नामांकन भी होगा, यानी कि पूरी तैयारी parshottam rupala की ओर से की गई है। वैसे में kshatriya samaj ने कल राजकोट में ही जिस तरह से हुंकार किया है, उन्होंने बताया है कि हम एक हैं और हम सरकार के पास कोई भी बात मनवा सकते हैं, हम कोई उग्र विरोध करना नहीं चाहते, हम कानून व्यवस्था को जो है उसको कोई सवाल खड़ा नहीं करना चाहते, हम शांतिपूर्वक तरीके से आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं और आप वो मान जाइए। ये बात जो है kshatriya samaj ने कही है। हालांकि बात रिक्वेस्ट की है, पर जो बात जिस तरह से की गई है वो साफ तौर पे उनका गुस्सा दिखाता है, उनकी नाराज़गी दिखाता है। अब देखना है कि क्या सरकार इस बात पे कोई एक्शन लेगी या किस तरह की सरकार की रणनीति रहेगी, क्योंकि क्षत्रिय समाज ने अब कह दिया है कि 19 तारीख के बाद अब जैसे राजकोट में महासम्मेलन किया वैसे ही अब अहमदाबाद में बड़ा सम्मेलन करने की तैयारी की जा रही है। 19 तारीख को केंद्रीय गृह मंत्री का नामांकन है, तो शायद उस दिन नहीं, पर 19 तारीख के बाद 20 तारीख को जो है वो क्षत्रिय समाज कोई बड़ी रैली करने की जो है वो तैयारी कर रहा है। अगर नामांकन रद्द नहीं, मतलब कि जो फॉर्म जो है वो रूपाला ने भर दिया और वो वापस नहीं खींचवाए और नए उम्मीदवार नहीं आए, तो फिर एक बात तो तय है कि क्षत्रिय समाज अपनी नाराजगी व्यक्त करेगा और बड़े तौर पे आंदोलन को ले जाएगा। देखना ये दिलचस्प होगा कि सरकार अब आंदोलनकारियों को कैसे मनाएगी, क्योंकि आंदोलनकारियों में सभी समिति के लोग थे, साथ ही जो राजे रजवाड़े थे, जो सभी राजा महाराजा थे, जिनके पुरखों ने देश की आज़ादी के बाद अपने जो रजवाड़े थे वो देश को दे दिए और उससे भारत बना। तो इन सभी रजवाड़ों के जो उत्तराधिकारी हैं वो सब मौजूद थे। तो वैसे में अब सरकार गंभीरता से इस मामले को ले रही है और किस तरह से इसका हल ढूंढा जाए उसकी भी तैयारी चल रही है। पर सबसे बड़ी बात यह है कि क्षत्रिय समाज कोई भी चीज़ मानने को तैयार नहीं है। वैसे में क्षत्रिय समाज का अगला रुख क्या रहेगा? क्या पाटीदार आंदोलन की तरह एक बड़ा आंदोलन लेने का स्वरूप लेने जा रहा है ये आंदोलन, या फिर बीच का कोई रास्ता निकलेगा? इसके ऊपर सबकी निगाहें टिकी हुई हैं। उसके बीच जो है रूपाला सोलह तारीख यानी कि कल जो है फॉर्म भरने की तैयारी कर रहे हैं, वहां पर भी BJP शक्ति प्रदर्शन करेगी और साथ ही एक मैसेज देगी कि BJP एक साथ खड़ी है और बाकी लोग भी जो हैं वो BJP के साथ खड़े हैं, ये दिखाने का प्रयास होगा। आज केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडविया ने भी अपना नामांकन किया। उन्होंने कहा कि पोरबंदर की सीट जो है उस पर वो बड़ी लीड से जीतेंगे, यहाँ पे विपक्ष है ही नहीं। और साथ ही जिस तरह से विपक्ष हर बार नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार को घेरने के प्रयास करता है, उस पर भी उन्होंने साफ तौर पे कहा कि विपक्ष के पास कोई मुद्दे नहीं है, इसीलिए और सरकार की हमेशा टीका करना विपक्ष का स्वभाव रहा है, तो विपक्ष कोई सकारात्मक बात नहीं कर सकता, इसीलिए विपक्ष जो है ये सारे मुद्दे उठा रहा है। तो उस बात पर भी उन्होंने विपक्ष को आड़े हाथ लिया और साथ ही विश्वास व्यक्त किया कि gujarat की सभी छब्बीस सीटें भाजपा पाँच लाख की लीड के साथ जीतेगी। और उसके अलावा जो सबसे बड़ी बात प्रधानमंत्री मोदी ने कही है कि पूरे देश में BJP 370 प्लस और एनडीए 400 प्लस, तो उसी दिशा में भाजपा आगे बढ़ रही है, वो दावा कर रहे हैं। जिस तरह से BJP ने संकल्प पत्र दिया है उसी मुद्दों को लेकर BJP लोगों का काम करती रहेगी और आने वाले दिनों में भी लोगों का काम जो है वो उनकी सरकार करेगी, ऐसा दावा वो कर रहे हैं। तो एक और नामांकन शुरू हो चुके हैं, BJP और कांग्रेस के नेता नामांकन कर रहे हैं, अलग अलग जिलों में नामांकन हुए हैं, आ, सब जगह उम्मीदवार जो है नामांकन करने पहुंचे। आने वाले तीन दिन आ, बड़े तौर पे जो है नामांकन कर दिए जाएंगे। उन्नीस तारीख आखिरी दिन है, उस दिन केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह भी नामांकन करेंगे और उसके साथ gujarat के अंदर जो पहला पड़ाव है चुनाव का वो खत्म हो जाएगा और उन्नीस तारीख के बाद जो है वो धुआंधार प्रचार शुरू होगा, जिसमें प्रधानमंत्री मोदी भी आएंगे, केंद्रीय नेतृत्व भी आएगा और सब लोग BJP के लिए प्रचार करेंगे। तो फिलहाल BJP की तरफ से प्रचार की पूरी तैयारियां हो चुकी हैं, नामांकन भी चालू है और इस बीच क्षत्रिय समाज अभी भी जो है अपनी मांग पर अड़ग है कि parshottam rupala की उम्मीदवारी रद्द की जाए और वहां पे कोई नए उम्मीदवार को BJP उतारे, तभी क्षत्रिय समाज उनको जो है वो समर्थन करेगा। अब देखना होगा कि इस मसले का हल BJP कैसे लाती है। पोरबंदर से कैमरामैन जमीन व्यास के साथ बृजेश दोशी, आज तक।